हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आपका स्वागत है हमारे MS classes YouTube channel पे। तो munna sir आपके लिए लेकर आए हैं एक्सरसाइज 9.3 और class 8, class 8 का 9.3 का हम लोग क्वेश्चन अभी सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि यह चैप्टर कौन सा है, अलजेब्रा, बीज गणित। तो देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि दिए गए बीजीय व्यंजकों का गुणा कीजिए। जो बीजीय व्यंजक है, algebraic expression है, उसको आपको क्या करना है, गुना करना है। क्या करना है, गुना। देखिए समझिए कैसे गुना करेंगे, मैं आपको अभी बताता, बताता हूं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है जरा देख लीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन है four A minus five B into two A minus six B. Four A minus five B into two A minus six B. देखिए क्या करेंगे, हम फोर ए को लेंगे और two A minus six B में दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे। Two A minus six B में हम फोर ए को दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए यहां फोर ए रख दिया, ब्रैकेट के अंदर two A minus six B रख दिया। समझिएगा ये फोर ए ब्रैकेट के बाहर है तो इसका मतलब ये हुआ कि फोर ए जो है टू ए से भी मल्टीप्लाई करेगा और यही फोर ए सिक्स बी से भी मल्टीप्लाई करेगा। अब अगला देखिए यहां क्या बच गया, फाइव बी। ये फाइव बी नहीं है, फाइव बी के आगे एक माइनस का चिन्ह है, ये क्या है, माइनस फाइव बी है। क्या है, माइनस फाइव बी। तो यहां पे हम लिख देंगे माइनस फाइव बी, फिर लिखेंगे two A minus six B. अब जरा देखिए कैसे हम मल्टीप्लाई करते हैं। फोर टू जा एट, एट हो गया, ए और ए मिलेगा तो ए स्क्वायर हो जाएगा, एट ए स्क्वायर हुआ ना। अब ये फोर को हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, हमने लिख दिया ट्वेंटी फोर, ए और बी मिलेगा तो क्या हो जाएगा, A B, twenty four A B हुआ। यहां देखिए माइनस फाइव बी है, माइनस फाइव टू से मल्टीप्लाई करते फाइव टू जा टेन, माइनस टेन हुआ, ए और बी आपस में मिलेगा तो हो जाएगा टेन ए बी। अब ये देखिए ये माइनस है तो माइनस और माइनस मिलके क्या होता है, माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस होता है। माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस। फाइव सिक्स जा क्या होगा बताइए, फाइव सिक्स जा क्या होगा, थर्टी होगा, थर्टी लिख देंगे, फाइव सिक्स जा थर्टी। यहां देखिए एक बी यहां है और एक बी यहां पे है, तो बी और बी मिलके क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर। अब जरा ध्यान से देखिए आप, यहां पे है eight A square minus twenty four A B और माइनस टेन ए बी, ये भी माइनस में है और ये भी माइनस में है, ये दोनों माइनस में है, तो इन दोनों को क्या करेंगे, प्लस करेंगे। लिख देंगे यहां पे एट ए स्क्वायर, क्या लिखेंगे, Eight A square minus twenty four और टेन को जोड़ने पे क्या होता है, ट्वेंटी फोर और टेन को जोड़िएगा तो क्या होगा, thirty four, thirty four A B plus thirty B square. ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बन चुका है और ये हमारा आ गया आंसर। हमने क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट बना लिया, अब हम सेकंड पार्ट बनाएंगे। अब हम सेकंड क्वेश्चन को बनाएंगे। सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है ये देख लीजिए। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है 1.5x minus 0.5y into 1.5x plus 0.5y। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। क्या है ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। हमने क्या करना है, एक इस नंबर को लेना है, इस दोनों से मल्टीप्लाई करना है, फिर इस नंबर को लेकर इस दोनों से मल्टीप्लाई करना है। तो लिखेंगे यहाँ पे 1.5x, इस ब्रैकेट जो है ये ब्रैकेट इसको सेम लिख देंगे यहाँ पे 1.5x प्लस 0.5y। फिर अब ये माइनस जीरो पॉइंट फाइव है, इसे लिख देंगे माइनस जीरो पॉइंट फाइव वाई, फिर लिखेंगे 1.5x प्लस 0.5y। अब देखिए आपको मल्टीप्लाई करना है, क्या करना है, मल्टीप्लाई। तो कीजिए मल्टीप्लाई, कैसे कीजिएगा, 15 है और ये 15 है, मान लीजिए कि ये डेसिमल अभी नहीं है, इसमें भी आप मान लीजिए कि डेसिमल नहीं है और इसमें भी डेसिमल नहीं है। तो 15 को 15 से जब आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो क्या होगा, 225 होगा। 15 को 15 से मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, 225। आप मल्टीप्लाई करके चेक कर लीजिएगा। डेसिमल के बाद वन डिजिट, डेसिमल के बाद वन डिजिट, यानी कि दो डिजिट लास्ट से डिजिट काउंट करेंगे और दो डिजिट के बाद हम डेसिमल लगाएंगे। देखिए लास्ट से वन और वन, यानी 2.25। ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, दोनों मिलेगा तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर हो गया। ये 1.5x है और ये 0.5 है, तो 15 फाइव जा क्या होता है जल्दी से बताइए, ये प्लस में है ये भी प्लस में, तो प्लस का चिन्ह दीजिए। 15 फाइव जा 75, 75 हो गया, हमने 75 लिख दिया। अब देखिए ये x और ये y है, तो x और y आपस में गुना किया, डेसिमल के बाद वन डिजिट और डेसिमल के बाद वन डिजिट, यानी कि लास्ट से डिजिट को काउंट करके दो डिजिट के बाद डेसिमल लगाएंगे। देखिए लास्ट क्या है, 5 1 और ये 7 1 2, यानी कि यहां पे होगा 0.75 एक्स वाई। ये मल्टीप्लाई दोनों से कर दिया। अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे दोनों से, ये माइनस में, ये देखिए माइनस का सिंबल देंगे, 0.5 वाई 1.5 एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 फाइव जाओ 75, 75, 15 फाइव जाओ 75, तो डेसिमल के बाद वन डिजिट, डेसिमल के बाद वन डिजिट, यानी two digit, one two, zero point seven five X Y. अब यही जाके इससे मल्टी, ये भी माइनस में है, ये plus, minus plus minus, five five जो ट्वेंटी फाइव, यानी डेसिमल के बाद वन डिजिट, डेसिमल के बाद one digit, two digit, one two, यानी zero point two five Y square. ये हमारा हो गया। समझ में आया? अब जरा जो है उसे हम पहले लिख लें अच्छे से। यहां देखिए क्या है, two point two five x square, ये देखिए plus zero point seven five x y minus zero point seven five x y, एक प्लस में है दूसरा माइनस में है, तो यहां कट जाएगा, एक एक दूसरे को काट देगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, ये two point two five x square फिर minus zero point two five y square, ये हमारा सेकेंड बन गया। हो गया। अब हम थर्ड बनाएंगे। अब हम लोग ये तीन नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करने जाना है। तीन नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, मतलब कि फर्स्ट का ही सी पार्ट है, one by two P Q minus three by two Q, फिर है पी क्यू माइनस क्यू। तो हम क्या करेंगे कि one by two P Q को लेंगे और इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई करेंगे, तो पी क्यू माइनस क्यू हो गया। फिर देखिए अब माइनस, ये देखिए माइनस थ्री बाई टू है, तो लिख देंगे minus three by two Q और फिर इस ब्रैकेट को रख देंगे पी क्यू माइनस क्यू हो गया। ये one by two P Q जब अंदर जाकर मल्टीप्लाई करेगा तो one by two one by two हो गया। पी से पी मिलेगा तो क्या हो जाएगा पी स्क्वायर, और क्यू से क्यू मिलेगा तो क्या हो जाएगा Q square. One by two P square Q square क्या हो जाएगा one by two P square Q square. अच्छा अब देखिए one by two P Q है, तो अब ये जब अंदर जाएगा मल्टीप्लाई करेगा तो देखिए वन बाई टू तो वन बाई टू होगा ही, प्लस में है और ये माइनस में है, तो प्लस और माइनस क्या होता है माइनस वन बाई टू हम लिखेंगे, माइनस वन बाई टू लिखेंगे ही। अब देखिए पी तो पी लिखा जाएगा, यहाँ क्यू है और यहाँ भी क्यू है, मिलकर क्या हो जाएगा क्यू स्क्वायर। समझ में आया? यहाँ देखिए माइनस थ्री बाई टू है, माइनस प्लस माइनस, तो यहाँ माइनस का चिन्ह होगा, माइनस और प्लस क्या होता है माइनस, तो यहाँ माइनस का चिन्ह होगा, माइनस थ्री बाई टू लिख देंगे। अब देखिए क्यू है और यहाँ पी है, तो पी का पी लिखेगा, क्यू और क्यू आपस में मिलेगा तो क्या होगा क्यू स्क्वायर। फिर हम लिखेंगे ये माइनस में और ये भी माइनस में, तो मिलकर दोनों क्या हो जाएगा प्लस में, प्लस थ्री बाई टू लिख देंगे। थ्री बाई टू लिखने के बाद अब देखिए ये क्यू है और ये भी क्यू है, तो मिलकर हो जाएगा क्यू स्क्वायर। देखिए हमने ब्रैकेट में लिख दिया। अब जरा सोचिए, पी क्यू स्क्वायर यहां भी है और पी क्यू स्क्वायर यहां भी है, तो जो लाइक टर्म है, जो समान पद है, उसे एक जगह करेंगे।
और जो असमान है उसे एक जगह करेंगे, मतलब अनलाइक टर्म। तो देखिए ये लाइक टर्म, ये लाइक टर्म नहीं है, ये जो है लाइक टर्म है। यहां देखिएगा, बात समझिएगा, ये माइनस में है one by two P Q square, ये minus three by two P Q square, ये दोनों समान पद है, ये दोनों क्या है, समान पद। तो हम इसे दो, इस दोनों को प्लस करेंगे, ये जैसे वैसे लिख दिया one by two P square Q square, P square Q square, लेकिन ये माइनस वन बाई टू है और ये माइनस थ्री बाई टू है, तो इस दोनों को प्लस करना है। तो प्लस करना है तो देखिए ये भी माइनस में, ये भी माइनस में। एक रफ में आपको करके दिखाता हूं, रफ पेज पे आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये अब मैं आपको रफ करके दिखाऊंगा। देखिए रफ में क्या है कि one by two P Q square जो कि माइनस में है, फिर minus three by two P Q square. ध्यान से देखिएगा इसको, ये माइनस में है तो ये क्या हो गया, भिन्न का एक तरह से घटाव हो गया। जैसे कि माइनस वन बाई टू फिर माइनस थ्री बाई टू, ये क्या हो गया, भिन्न का घटाव होगा। देखिए दोनों का हर जो है एक जैसा है, मतलब डिनोमिनेटर एक जैसा है। तो हम क्या करेंगे, टू और टू का एलसीएम लेंगे तो टू ही होगा, टू और टू का लघुत्तम क्या होगा, टू ही होगा। बात को समझिएगा, टू लिख दिए, यहां हो जाएगा माइनस वन और यहां हो जाएगा माइनस थ्री, मिलकर क्या हो जाएगा माइनस फोर बाई टू। अब देखिए ये पी क्यू स्क्वायर है और ये भी पी क्यू स्क्वायर है, तो यहां लिख देंगे। अब दोनों को आपस में हम जब प्लस किए तो क्या होगा, minus four by two minus four by two. अब ये देखिए पी क्यू स्क्वायर, ये भी P Q square, minus four by two P Q square, इसको आंसर मिला देंगे। तो हम चलिए अब करते हैं, इसको ब्रैकेट के अंदर कर दें, चलिए ब्रैकेट के अंदर कर दें, plus minus one by two P Q square minus three by two P Q square plus three by two Q square हुआ। अब देखिए एक स्टेप और है इसको सॉल्व करने का, एक स्टेप और, ये तीन स्टेप बना। अब एक स्टेप और, one by two P square Q square, two two का एलसीएम क्या हो जाएगा, प्लस का चिन्ह दे दीजिए, टू टू का एलसीएम क्या हो जाएगा, टू होगा, माइनस वन और माइनस थ्री दोनों को प्लस करेंगे, माइनस वन फिर माइनस थ्री, और उसके बाद ब्रैकेट के बाहर आप लिख दीजिए P Q square plus three by two Q square. यहां तक तो मैंने आपको लिख के दिखा दिया, इसको पहले आप अपने कॉपी में लिख लीजिए फटाफट। अब मैं दूसरे पेज पे आऊंगा, आप लोग लिख लिए। चलिए अब मैं दूसरे पेज पे जाता हूं, पेज भर चुका है।
हमारा हो गया ये one by two P square Q square, bracket के अंदर था प्लस का चिन्ह, ब्रैकेट के अंदर क्या था माइनस वन और माइनस थ्री, माइनस वन और माइनस थ्री को प्लस करेंगे तो minus four by two P Q square plus three by two Q square. Finally अब हम आंसर लाते हैं, वो जगह one by two P square Q square. ये देखिए प्लस और ये माइनस, प्लस और माइनस जब मिलते हैं तो क्या होता है, माइनस होता है। क्या होता है, minus, plus minus minus, minus लिख दिए, four by two P Q square plus three by two Q square. बात को समझिएगा, इसको कट कर देंगे, टू टू जा फोर हो जाएगा finally result one by two P square Q square minus two P Q square plus three by two Q square. ये हमारा बन चुका है थर्ड पार्ट, और यही आंसर भी होगा। आंसर हम लिख देते हैं यहाँ पे। अब हम बनाएंगे फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट क्या है, डी नंबर। डी नंबर को हम अभी बनाने जा रहे हैं, फोर्थ पार्ट को, डी नंबर को। अब देखिए क्वेश्चन है A plus B plus three X minus Y. अब इसे हमें मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। देखिए बहुत आसानी से करेंगे, पहले ए को इस दोनों से करेंगे, ए को इस दोनों से करेंगे मल्टीप्लाई। देखिए कैसे करते हैं। यहाँ ए हमने लिखा, ए लिख दिया, ब्रैकेट के अंदर थ्री एक्स माइनस वाई लिख दिया। फिर हम लिखेंगे बी, ब्रैकेट के अंदर थ्री एक्स माइनस वाई लिख दिया। ए जो है दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री ए एक्स। ए जो है इस दोनों से किया तो थ्री ए एक्स हो गया। अब यही ए वाई से करेगा तो माइनस ए वाई, क्या हो जाएगा, माइनस ए वाई। अब देखिए बी जो है इससे मल्टीप्लाई करेगा तो प्लस थ्री बी एक्स, यही बी जो है इससे मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस बी वाई। अब जरा बात को समझिएगा कि मैं क्या कह रहा हूं। थ्री ए एक्स अब plus minus A Y अब प्लस थ्री बी एक्स। अब इसी को तो सॉल्व करना है, और इसमें कोई लाइक टर्म दिख रहा है क्या? देखिए ए एक्स है तो यहाँ बी एक्स है, माइनस ए वाई है, माइनस बी वाई है, यानी कोई भी लाइक टर्म मुझे नहीं दिखा तो आपको भी नहीं दिखा होगा, ऐसा बात तो हंड्रेड परसेंट श्योर है। यानी ये हमारा फाइनली आंसर आ चुका है सी पार्ट।
डी पार्ट है, सॉरी ये चौथा पार्ट था डी, इसका हमारा आंसर यहीं पे हो जाएगा। ये हमने डी भी बना लिया। अब हम बनाएंगे ई। क्या बनाएंगे? ई। अब देखिए हम ई पार्ट बनाने जा रहे हैं। कौन सा पार्ट बनाने जा रहे हैं? ई। ई में है A square B square minus C square D square into A square B square plus C square D square plus में है। अच्छा तो देखिए ई पार्ट कितना आसान क्वेश्चन है, अभी हम लोग उसी को बनाएंगे। आप देखिए एक बार ए स्क्वायर बी स्क्वायर को यहां लिख दीजिए, ए स्क्वायर बी स्क्वायर दिख रहा है ना, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है ए स्क्वायर बी स्क्वायर से plus C square D square से, फिर लिखेंगे minus C square D square, इसको मल्टीप्लाई करेंगे A square B square plus C square और डी स्क्वायर से। अब इसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए इस पार्ट को इस पार्ट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, ए हो गया, यहां दो गो है और यहां भी दो गो है, मतलब आधार देखिए ए यहां भी है ए यहां भी है, तो दोनों का पावर जुड़ जाएगा, तो दो और दो मिलकर कितना हो जाएगा चार, ए का पावर फोर, बी दो को यहां है दो को यहां है, तो मिलकर हो जाएगा चार, गुना कर दिया। अब देखिए फिर यही जाके इससे गुना करेगा, प्लस का चिन्ह हम लगाएंगे, ये प्लस का चिन्ह, ए दो है और सी है दो, तो देखिए ए स्क्वायर लिख देंगे। फिर देखिए यहां पे बी स्क्वायर है लेकिन यहां पे बी स्क्वायर नहीं है, तो बी स्क्वायर नहीं है तो हम लिख देंगे बी स्क्वायर, यहां सी स्क्वायर है और यहां डी स्क्वायर है, तो ये हमारा पार्ट आ गया। अच्छा अब ये देखिए ये माइनस सी स्क्वायर है डी स्क्वायर है और यहाँ ए स्क्वायर बी स्क्वायर पहले से, तो ये माइनस है, तो माइनस है तो प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो यहाँ पे आप माइनस का चिन्ह दीजिएगा, प्लस ये माइनस और ये प्लस, तो minus plus minus. A square पहले से है लिख देंगे, बी स्क्वायर पहले से है लिख देंगे, सी स्क्वायर गुना कर रहा है तो वो भी लिख देंगे, डी स्क्वायर भी गुना कर रहा है वो भी लिख देंगे। अब ये जाएगा इससे मल्टीप्लाई करने, ये देखिए माइनस और ये प्लस, माइनस प्लस क्या होता है भैया, माइनस प्लस माइनस होता है, गुड। अब देखिएगा जरा समझिएगा बात को, तो माइनस सी का पावर दो और सी का पावर दो तो हो जाएगा सी का पावर फोर और डी का पावर दो और डी का पावर दो तो हो जाएगा डी का पावर फोर। अच्छा अब बात को जरा समझिए, ए का पावर फोर जरा ये बराबर बराबर, अब ये बराबर, अगला स्टेप ए का पावर फोर बी का पावर फोर लिख देंगे। ये देखिए A square B square C square D square plus में है, और यहां पे समझिएगा A square B square C square D square minus में है। अंतर को समझिएगा, A square B square C square D square ये प्लस में है और A square B square C square D square ये माइनस में है, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कट कर देंगे, दोनों ये कट गया ये कट गया, अब इसका कहानी खत्म। तो यहां हो गया ए का पावर फोर बी का पावर फोर और यहां माइनस का चिन्ह दीजिए, माइनस सी का पावर फोर और डी का पावर फोर, तो ये हमारा बन के रेडी हो गया ई नंबर, ई नंबर बन के तैयार हो गया है।
अब हम लास्ट एक बनाएंगे एफ और इसी पे video करेंगे स्टॉप। अब हमारे पास एफ पार्ट है two A plus two B plus C into A plus B minus C square. जरा बात को समझिएगा क्या करेंगे हम लोग इस क्वेश्चन को बनाने के लिए। हम टू ए को लेंगे, इसमें कितने पद है, एक दो तीन, ये त्रिपद है और इस त्रिपद को हमें गुना करना है। क्या करना है, गुना करना है। हम यहां लिख दे टू ए और ब्रैकेट के अंदर A plus B minus C square plus two B bracket के अंदर A plus B minus C square और प्लस सी ब्रैकेट के अंदर A plus B minus C square. अब हम बारी बारी से इस तीनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए टू ए को ए से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट हमारा क्या होगा, टू ए स्क्वायर। इसी टू ए को जब हम बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट क्या होगा, टू ए बी। इस टू ए को सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या रिजल्ट होगा, minus two A C square. यहां तक आपको समझ में आ गया परफेक्ट। अब हम टू बी को मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस का सिंबल दिए, टू बी को जब ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, टू ए बी। अब यही टू बी को जब हम बी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, प्लस टू बी स्क्वायर। इस टू बी को जब हम सी स्क्वायर से मतलब माइनस सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, किससे करेंगे, माइनस सी स्क्वायर से, तो हो जाएगा minus two B C square plus C है और ए, तो plus A C plus C है और B plus B C plus C है और माइनस सी स्क्वायर, तो plus minus minus C cube. ये हमने सबको मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसमें से आप क्या करो कि लाइक टर्म और अनलाइक टर्म, मतलब समान पद वाला और असमान पद एक जगह कर दो। यहां देखो टू ए स्क्वायर है, अब हम समान पद को खोजेंगे, टू ए स्क्वायर और बात है टू ए स्क्वायर, और भी कुछ मिलने वाला है इसमें, टू ए स्क्वायर नहीं मिल रहा है। इसके बाद A square A square A square कहीं नहीं है। देखिए इसमें कहीं टू ए स्क्वायर नहीं है, तो जब नहीं है तो हम वैसे ही लिख देंगे टू ए स्क्वायर जैसे है। ये देखिए two A B, A B में एक देखिए यहां भी है टू ए बी, तो टू ए बी और टू ए बी मिलकर क्या हो जाएगा, फोर ए बी। अब देखिए minus two A C square minus two A C square, और कहीं है minus two A C square नहीं है, हम लिख देंगे minus two A C square, minus two A C square, ये परफेक्ट है। और देखिए यहाँ प्लस टू बी स्क्वायर है, खोजे तो जरा टू बी स्क्वायर है कहीं नहीं है, तो अब इसको भी लिख दीजिए plus two B square, plus two B square. थोड़ा सा नहीं दिख रहा है, चलिए अब आपको दिखेगा। एक्चुअली पेज अब खत्म होने वाला है, इसलिए बहुत मेहनत से video बना रहे हैं। चलिए ये टू बी स्क्वायर हो गया। अब हम कहां तक पहुंच गए थे, टू बी स्क्वायर तक पहुंच चुके थे। या देखिए एसी है, एसी कहीं है, कहीं एसी नहीं है। तो जब एसी नहीं है तो और इसमें कुछ देखिए, two B square minus two B square minus two B square दिखा, minus two B C square minus two B C square plus A C plus B C minus C cube. देखिए आपका आंसर यहाँ पे भी सही है, इस आंसर को कोई गलत नहीं कहेगा, लेकिन अब करना क्या है कि समान पद को एक जगह और असमान पद को एक जगह लिख देना है। देखिए हमारा आंसर तो आ ही चुका है, लेकिन आप यहाँ पे भी आंसर लिख सकते हैं, लेकिन मैं कहना चाह रहा था कि सब लाइक टर्म एक तरफ लिख दीजिए, मतलब कि जो प्लस वाले जो टर्म है उसको एक जगह रख दीजिए, माइनस वाले टर्म एक जगह रख दीजिए। ऐसा करने से आपका जो सॉल्यूशन होगा दिखने में अच्छा लगेगा और सामने जो टीचर चेक करेंगे उनको भी पसंद आएगा। तो आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे लिख दीजिए टू ए स्क्वायर प्लस में है, फोर ए बी प्लस में है, यहाँ देखिए टू बी स्क्वायर प्लस में है, इसको भी लिख दीजिए टू बी स्क्वायर प्लस में है, प्लस ए सी ये भी प्लस में लिख दिया, प्लस बी सी ये भी प्लस में लिख दिया। देखिए जितना भी प्लस वाला टर्म है एक तरफ, अब माइनस वाला टर्म हम एक तरफ लिखेंगे। देखिए minus two A C square, two A C square minus two B C square और minus C cube, minus C cube, two A square plus four A B plus two B square plus A C plus B C minus two A C square minus two B C square minus C cube. Finally हमारा आंसर कंप्लीट हो चुका है। हम आपसे लेते हैं इजाजत, अब आएंगे दूसरे video में, तब तक के लिए आप हंसते खेलते रहिए। और हाँ, चैनल को subscribe नहीं किए तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजिए, क्योंकि एक video को बनाने के लिए मुझे बहुत अधिक मेहनत करना पड़ता है। मैं आपसे सपोर्ट की गुहार करता हूं। Bye bye, good bye.